तेईस नवंबर को देवेंद्र फडणवीस ने अजीत पवार के साथ मिलकर मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। हालांकि वो सरकार ज़्यादा दिन तक नहीं चली। दूसरी बात यह भी है कि Bhupendra Yadav गृह मंत्री और बीजेपी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष Amit Shah के काफ़ी करीबी हैं और देवेंद्र फडणवीस भी काफ़ी अच्छे गुड बुक में हैं Amit Shah के। तो इन दोनों को इसलिए यहाँ पर लगाया गया है ताकि बेहतर तालमेल हो सके। नमस्कार। बिहार में चुनाव की सरगर्मियां उस समय और तेज हो गई जब ये पता चला कि बीजेपी महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को बिहार चुनाव के कामों में लगाने जा रही है। Bihar BJP के प्रभारी Bhupendra Yadav हैं। संभवतः देवेंद्र फडणवीस को बिहार में बीजेपी के चुनाव अभियान समिति की जिम्मेदारी दी जा सकती है। हालांकि ये भी आपको मैं ध्यान दिला दूं कि महाराष्ट्र में जब विधानसभा के चुनाव हुए थे और देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री के उम्मीदवार के तौर पर मैदान में थे, तब Bhupendra Yadav वहाँ चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष थे। तो यानी कि दोनों में पहले से ही बेहतर तालमेल है और ये तालमेल उस समय भी देखने में आया था जब तेईस नवंबर को देवेंद्र फडणवीस ने अजीत पवार के साथ मिलकर मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। हालांकि वो सरकार ज़्यादा दिन तक नहीं चली। दूसरी बात यह भी है कि Bhupendra Yadav गृह मंत्री और बीजेपी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष Amit Shah के काफ़ी करीबी हैं और देवेंद्र फडणवीस भी काफ़ी अच्छे गुड बुक में हैं Amit Shah के। तो इन दोनों को इसलिए यहाँ पर लगाया गया है ताकि बेहतर तालमेल हो सके। हालांकि आमतौर पर लोगों का कहना है कि फिल्म अभिनेता Sushant singh Rajput की मौत से जो विवाद उठा है, ख़ासतौर पर जो महाराष्ट्र में शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी की सरकार है उसको लेकर, उसकी वजह से बीजेपी ने भेजा है। एक कारण ये भी हो सकता है। लेकिन बिहार सरकार ने यानी कि मुख्यमंत्री NitishKumar ने इस पूरे मामले को सीबीआई को सौंप दिया था। सीबीआई ने स्वीकार भी कर लिया है और अब मामला सुप्रीम कोर्ट में है, है तो सुप्रीम कोर्ट को ये तय करना है कि ये केस सीबीआई जांच करेगी या फिर महाराष्ट्र की पुलिस, मुंबई की पुलिस इसकी जांच करेगी।
लेकिन इस पूरे प्रकरण में एक बात जो उभर के आई और जो बार बार आती है कि महाराष्ट्र वर्सेज बिहार या फिर मराठी वर्सेज उत्तर भारतीय, तो बीजेपी ने देवेंद्र फडणवीस को भेजकर इसको भी एक साफ करने की कोशिश की है कि ऐसा कुछ नहीं है हमारी नज़र में, भले शिवसेना या फिर एनसीपी कांग्रेस ये समझती होगी, लेकिन हम हम में कोई अंतर नहीं है। इसलिए महाराष्ट्र के एक कद्दावर नेता को बिहार भेजा है ताकि ये इस तरह का के डिफरेंसेस ना हो। इसका लाभ बीजेपी को महाराष्ट्र में भी हो सकता है, मुंबई में भी हो सकता है, काफ़ी तादाद में वहाँ पर बिहार के लोग हैं। तो ये कारण है देवेंद्र फडणवीस को भेजने का। लेकिन सबसे अहम कारण ये भी है कि बिहार में आपको पता ही है कि जाति के आधार पर, मतलब जाति का काफ़ी मायने रख होता है राजनीति में, ख़ासतौर पर वोट बैंक के तौर पर। तो बीजेपी में अभी आप देखेंगे तो Bihar BJP के प्रभारी हैं Bhupendra Yadav, बिहार प्रदेश अध्यक्ष हैं संजय जायसवाल, दोनों पिछड़ी जाति से आते हैं। तो एक इस तरीके का एक व्यक्तित्व होना चाहिए जो अगड़ी जाति से हो। देवेंद्र फडणवीस फडणवीस ब्राह्मण हैं और ख़ास तौर पर ये माना भी जाता है बीजेपी ब्राह्मण बनिया की पार्टी है, तो बनिया के रूप में संजय जायसवाल हैं। तो ये सोच भी हो सकती है इसके पीछे और काफ़ी हद तक इसका लाभ लेने की कोशिश आप पहले भी देखेंगे तो बिहार में जो चुनाव प्रभारी हुआ करते थे वो अनंत कुमार, अरुण जेटली जैसे कद्दावर नेता यहाँ के प्रभारी बीजेपी की तरफ से रह चुके हैं। देवेंद्र फडणवीस भी उसी श्रेणी के नेता हैं और चूँकि मुख्यमंत्री का उनका अनुभव भी काफ़ी अच्छा रहा है 2014 से 2019 के बीच में, तो बीजेपी मजबूती के साथ और चूँकि युवा भी हैं तो एग्रेसिव भी रहेंगे। यहाँ गठबंधन में ख़ासतौर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू, बीजेपी और लोक जनशक्ति पार्टी है, तो इन तमाम दलों के साथ मिलकर चुनाव लड़ना है। तो ये बीजेपी के लिए एक अच्छा कदम माना जाएगा इस मायने में, राजनीतिक रूप से भी और सामाजिक रूप से भी, चूँकि महाराष्ट्र और बिहार के बीच में जो टकराव की स्थिति है उससे इनके आने से उसमें काफ़ी कमी आएगी और हो सकता है कि आने वाले दिनों में Sushant singh Rajput मामले में सीबीआई की इंक्वायरी में कोई ऐसी बात भी सामने आ जाती है जो राजनीतिक रूप से भी बीजेपी को फ़ायदा दिला दे, तो इसमें आश्चर्य नहीं होना चाहिए। और हम सब जानते हैं कि बिहार चुनाव के बाद संभवतः बीजेपी का अगला निशाना महाराष्ट्र ही है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।